संज्ञा के प्रकार और संज्ञा कैसे जेंडर बदलती है, कैसे हम जेंडर बदलकर नई संज्ञाएँ पैदा कर सकते हैं, या कैसे मैस्कुलिन जेंडर को फेमिनिन या फेमिनिन जेंडर को मैस्कुलिन कैसे किया, ये हमने सीखा। Now we come to the next one, relation between noun and number. Noun and number, very simple one. This is not difficult for you to understand, but all the same, it is a part of your course, so we are doing it, and it's a very simple one. संज्ञा में नंबर लग, संज्ञा यदि एक शब्द है पेड़, तो हिंदी में क्या बोलेंगे? बहुत से पेड़ या पेड़ों, बहुत से पेड़ या पेड़ों। लड़के, बहुत से लड़के या लड़कों, ये नंबर है ना, एक से ज्यादा। अंग्रेजी में भी ऐसा ही कुछ है, और अंग्रेजी में भी एक वचन को बहुवचन करने के कुछ मोटे मोटे नियम हैं, not the laws, standard law. अपवाद बहुत है यहाँ पे, जैसा हमने अभी मैस्कुलिन से फेमिनिन बनाने के समय भी हमने देखा कि कोई ऐसा स्टैंडर्ड लॉ नहीं है कि ऐसा शब्द हो तो वो मैस्कुलिन से फेमिनिन ऐसे ही बनेगा, नहीं। But till there are some methods. So here also we let us see some words. Tree, box, ox and man. There are four types of words. Tree, box, ox and man. अब देखिए ट्री का बहुवचन क्या होता है आपको मालूम है, ट्रीज, यानी केवल एस लगा दिया, बहुवचन हो गया, बहुत सारे पेड़। दूसरा शब्द है बॉक्स। बॉक्स में ई एस लगा रहे हैं, बॉक्स में क्या लगा है? ई एस, बॉक्सेस। तीसरा है ऑक्स, ऑक्स यानी बैल, और उसका बहुवचन बनाने के लिए उसमें ई एन लगता है, ऑक्सेन। गौर से देखिए, बॉक्स में बॉक्सेस हो गया और ऑक्स में ऑक्सेस नहीं हुआ, ऑक्स में क्या हुआ? ऑक्सेन हो गया। And last example that we have is man. Man का बहुवचन क्या है बताइए? सो कॉमन, मैन का बहुवचन है men, M E N. In other words, you have four different types of examples showing you how singular noun can become a plural noun. प्रत्येक जोड़े का जो शब्द है जो आप देख रहे हो, ट्री का ट्रीज, वो दूसरे शब्द से एक से अधिक वस्तु बता रहा है, और इसीलिए हम सिंगुलर से प्लूरल करते हैं। Boy, girl, cow, bird, tree, book, pen.
ये शब्द जो हैं ये सिंगुलर हैं, एक वचन यानी जो एक चीज के लिए बताते हैं, एक बात के लिए करते हैं, एक वचन। अब इसका बहुवचन भी है, जैसा अभी हमने देखा इन शब्दों में जिसका मैंने अभी नाम लिया, boys, girl, cow, bird, tree, book, pen, इनमें केवल एस लगा दो और ये बहुवचन हो जाते हैं। इनमें केवल एस लगा दो और ये बहुवचन हो जाते हैं। दूसरे शब्द में boys, girls, cows, birds, then trees, then books and pens, ये एक से ज़्यादा हैं तो एस लगाने से इसमें काम चल जाता है। लेकिन यही बात है, कोई ऐसा स्टैंडर्ड नियम नहीं है कि किसमें एस लगाएँ और किसमें न लगाएँ, लेकिन फिर भी कुछ नियम हैं। There are still certain rules that if you keep in mind, it will help you in converting singular into plural. फिर भी ऐसे कुछ नियम हैं। उदाहरण के लिए प्लूरल बनाने के नियमों की यदि मैं बात करें, प्लूरल मैंने बताया ना, plural noun, singular noun and plural noun. Plural यानी बहुवचन, प्लूरल यानी बहु, बहुवचन, सिंगुलर यानी एक वचन। तो सिंगुलर NOUN को प्लूरल NOUN में बनाने के कुछ जो नियम हैं, चलिए अब हम उसको थोड़ा देखें। नॉर्मली जैसा आपने देखा, अभी जितने शब्द थे उसमें एस जोड़ दिया आपने, एस जोड़ने से वो प्लूरल बन गया। बॉय बॉयज बना, पेन पेन बना, पेन्स, गर्ल गर्ल्स हुआ, deck deck and so on so forth. लेकिन ऐसे कई जो NOUN हैं, ये नियम को आप याद रखें, ऐसे NOUN जिसके अंत में एस आता है या एस एच आता है या सी एच आता है, सॉफ्ट सी एच यानी च नहीं, सॉफ्ट जहां सी एच आता है या एक्स आता है। मैं पुनः दोहरा दूं, ऐसे NOUN जिसका आखिरी अक्षर या तो एस हो या एस एच हो या सी एच हो, सॉफ्ट सी एच या एक्स हो, उसको बहुवचन बनाने के लिए उसमें क्या किया जाता है। इसमें पहली चीज ये जाने कि इसमें कॉमन क्या लग रहा है, एस, एस एच और इसमें सब में कॉमन क्या लग रहा है, सी एच और इसमें स, आखिरी में कहीं स, श, स साउंड आ रहा है। क्या आ रहा है? स, श, स, ये वाला साउंड आखिरी में है। जब यदि ये आखिरी में है तो फिर उसमें एस लगाने से उच्चारण नहीं कर पाएंगे। यदि ये आखिरी में है, ऐसा साउंड याद रखिए, ऐसा सिलेबल आखिरी में यदि है शब्द के आखिरी में स्पेलिंग के मामले में उसका अंत यदि एस से हो रहा है या एस एच से हो रहा है या सी एच से हो रहा है या एक्स से हो रहा है, तो आप इसमें देखेंगे सब में कॉमन सिलेबल है स श। ऐसी स्थिति में कैसे क्या करते हैं? क्लास पढ़िए, उदाहरण के लिए class, C L A double S, class. Class क्या है? कक्षा। अब क्लास में यदि मैं एस जोड़ दूं, यानी जो पहला नियम मैंने सीखा, तो उच्चारण क्या होगा? डबल एस हो जाएगा, C L A double S. C L A double S तो है ही, अब एक एस और मैंने जोड़ दिया तो उससे उच्चारण में सुविधा नहीं हो रही है। तीसरे एस का मैं उच्चारण नहीं कर पा रहा हूं। कर पा रहे हैं? क्लास ऑलरेडी बोल रहे हैं, पहले से आप क्लास बोल रहे हैं, स बोला, अब उसमें फिर एक एस और जोड़ दिया, उच्चारण नहीं हो पा रहा। ऐसी स्थिति में क्या होता है? ऐसे ही दूसरा शब्द है ब्रश, एस एच जिसमें आता है, B R U S H, brush, tooth brush, tooth brush, polish brush, shoe polish brush, floor की सफाई का ब्रश। ब्रश में यदि मैं एस लगा दूं तो श और स हो जाता है, कुछ बोल नहीं पाते। कैसे हम बोल पाएंगे बहुवचन? ब्रश तो हम बोल देंगे, पर ब्रश में हम एस लगा के बहुवचन कर दिए तो हम बोल पाएंगे? नहीं बोल पाएंगे। ऐसे ही अब ये देखिए, एस का उदाहरण आपने समझ लिया कि कई शब्द ऐसे हैं जहां पर एक और एस लगाने से उच्चारण नहीं हो पा रहा है। दूसरा उदाहरण भी आपने देखा दूसरे तरह का, जिसमें एस एच है ब्रश, और उसमें भी एस लगाने से उच्चारण नहीं हो पा रहा है। स्पष्ट नहीं हो पा रहा है कि उच्चारण कैसे करें और बहुवचन है कि कैसे बनाएं। ऐसी एक शब्द है सी एच मैंने बताया था, तो सी एच से एक शब्द देख लें, वॉच, घड़ी, W A T C H, watch. अब वॉच में एस लगाइए, वॉच, वॉच बहुत कठिन हो रहा, उच्चारण कठिन हो रहा, वॉच। ऐसे कठिन उच्चारण के लिए से बचने के लिए भी कुछ नियम हैं। और बॉक्स, बॉक्स में ऑलरेडी एक्स लगा हुआ है, स आता है आखिरी में, बॉक्स। अब उसमें फिर आपने एक्स जोड़ा तो कैसे बोलेंगे उसको? तो ऐसे शब्द जिनकी समाप्ति, ऐसी संज्ञाएं जिनका अंत स श से होता हो, जिनके सिलेबल, साउंड सिलेबल में स श आता हो, वहाँ पर ई एस लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? ई एस। पहला नियम मैंने बताया था, एस लगा दो बहुवचन हो जाएगा, जहाँ पे उच्चारण की दिक्कत ना हो एस लगाने से। दूसरा नियम यह है, ऐसी संज्ञाएँ जिसके उच्चारण में आखिरी में स, श आदि आता है और उच्चारण में आपको स जोड़ने पर उसका उच्चारण करने में दिक्कत हो रही है, तो आप उसमें ई एस लगा दो। क्या लगा दें? ई एस। पहले में एस, दूसरे में ई एस। देखिए class, C L A double S, अब उसमें ई एस लगाया तो क्या बना? क्लासेस। क्या बन गया? क्लासेस। ब्रश, ब्रश का बहुवचन क्या बन गया? ई एस लगाने से ब्रशेस। ब्रांच, ब्रांच यानी शाखाएँ, पेड़ों की branch. This tree has plenty of branches, branches यानी शाखाएँ। और ऐसी ब्रांच मतलब होता है बैंकों की ब्रांच, स्कूलों की ब्रांच, वहाँ भी शाखाएँ, अनुवाद उसका वही होगा। So branches, classes, brushes. Match, match यानी football match.
Mateu Lahoz rising presence on the bench as well. Atletico playing in yellow, Barca in uh, their traditional red and blue.
हमारी टीम को बहुत सारे मैच खेलने हुए, तो अब क्या बोलेंगे? M A T C H S, उच्चारण करिए, संभव नहीं है।
Barca. Alves in a bit of space. Adriano. Adriano shoots. It's a typical Adriano shot.
M A T C H S, इसका उच्चारण संभव नहीं है।
Unable to really test Courtois, but Koke with the ball.
match, तकलीफ हो रही है, तो ऐसी स्थिति में ई एस लगा दो, एस के पहले ई जुड़ जाता है।
Villa to his right. And despite having missed out through injury, the first time he makes a run into space next weekend.
matches, boxes. और वॉच का सी एच मैंने बताया था, वॉचेस। तो ई एस, बहुत से शब्द ई एस लगाने से बहुवचन होते हैं, बहुत से शब्द एस लगाने से बहुवचन हो जाते हैं। और उस किसमें एस और किसमें ई एस लगाना है, इसके लिए बड़ी सादी, बड़ा सरल नियम है। जहाँ पर शब्दों का अंत S, S H, C H या एक्स से हो रहा है, दूसरे शब्दों में जहाँ लास्ट सिलेबल में स आ रहा हो, तो आप उसमें ई एस लगा दें तो success, S U double C E S, success, सफलता, सफलताएँ, सक्सेस यानी सफलता और सफलताएँ successes. She is known for many successes in her life. वह जीवन में अपनी बहुत सारी सफलताओं के लिए जानी जाती हैं, सक्सेसेस, तो ई एस, राइट। बहुत से शब्दों में एस लगाने से बहुवचन हो गया। We are talking about, I again remind you, noun with number, noun in relation to number, and noun in relation to number means एक वचन नाउन को बहुवचन कैसे बनाएँ या बहुवचन नाउन को एक वचन कैसे बनाते हैं।
And we learn two rules. एक तो हमने सीखा कि एक वचन से बहुवचन बनाने के लिए एस लगा दो तो बहुत सारे शब्द एक काफ़ी कुछ बहुवचन हो जाते हैं। कई ऐसे नाउन हैं जिसमें ई एस लगाना पड़ता है और ऐसे कौन से नाउन हैं वे भी हमने सीखा। Now we come to the third type of words, third type of noun. ऐसे शब्द जो ओ से समाप्त होते हैं, जिनका लास्ट लेटर ओ है, उस ओ में हम क्या करते हैं, ई एस जोड़ देते हैं। ये बड़ा स्टैंडर्ड नियम है। Many words in English, many nouns in English end with O, and those words which end with O are singular, एक वचन है। You just write E S, you just, uh, I should say suffix E S to it and it becomes बहुवचन, it becomes plural. कैसे? कौन से शब्द हैं ओ से? आलू को क्या बोलते हैं? आलू जो खाते हैं हम, आलू को बोलते हैं potato, P O T A T O. इसमें ई एस लगा दीजिए तो ये पोटैटोज हो जाता है। याद रखिए, एस लगाने से बहुवचन नहीं होगा। ओ के बाद आने वाले, ओ से समाप्त होने वाले नाउन्स, ओ अक्षर से समाप्त होने वाले नाउन्स, उसमें बाद में ई एस लगाना पड़ता है बहुवचन के लिए, केवल एस नहीं, केवल एस नहीं, ई एस। तो जैसे बताया मैंने आपको, potato, potatoes. Next is buffalo, buffalo, buffaloes, E S. Mango, mangoes, E S. Hero, heroes. Heroine नहीं, हीरोइन यानी रानी, हीरोइन यानी हीरो का उल्टा, अभिनेत्री, अभिनेता और अभिनेत्री, वो तो जेंडर की बात हो गई। और मैं अब बात कर रहा हूं नंबर की, एक वचन और बहुवचन की बात कर रहा हूं। तो हीरो का बहुवचन क्या होगा? Heroes, H E R O E S. Echo यानी ई सी एच ओ, इको। इसका उच्चारण देखिए, इको, इचो नहीं, इको। इको क्या है? इको यानी प्रतिध्वनि।
Sesi güzel olan okumak isteyen varsa okuyabilir.
Hadi. Yani şarkı söyleyeyim mi?
İstek yapın söyleriz.
Ha, mesela. Hollywood'da.
Eyvanına vardım elleri hamur. Uykudan uyanmış gözleri mahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Saramadım hani gel gör halimi vay. Bu kadar biliyorum.
Bravo.
Aklıma o geldi demin.
जब हम पहाड़ों में जाते हैं ऊँचे ऊँचे पहाड़ों के बीच हम ज़ोर से आवाज़ निकालते हैं तो आवाज़ टकरा के वापस आती है, गूंजते हुए वापस आती है। वो जो गुंजन है, वो जो गुंजन है, वो कहलाता है इको। बहुत इको हो रहा है। कई सिनेमा हॉल में साउंड सिस्टम अच्छा नहीं रहता। जो आवाज़ है वो टकरा कर वापस आ जाती है। और इसलिए इको होता है बोलते हैं। इको यानी प्रतिध्वनि, इको यानी गुंजन, आवाज़ की गुंजन। सो इको का बहुवचन होगा echoes, E C H O E S. Volcano, volcano यानी ज्वालामुखी, वॉलकेनो यानी ज्वालामुखी। ज्वालामुखी जानते हैं ना? ज्योग्राफी में भी आपने पढ़ा होगा, ज्वालामुखी, वॉलकेनो। सो वॉलकेनो का बहुवचन है volcanoes. So this way we learn that words which end up with O, you just add ES to it and that becomes plural. And we have done few examples also. Okay. These are all words which are connected to us. मैं वही उदाहरण ले रहा हूँ जो हमको डे टू डे लाइफ में काम आते हैं। बफेलो हम रोज देखते हैं, पोटैटो, मैंगो, वॉलकेनो से हम हमको बार बार पढ़ना होता है, hero, echo. Now there are few words. मैंने अभी आपको बताया ओ से समाप्त होने वाले शब्दों में ई एस लगाना, लेकिन ऐसे भी कई शब्द हैं जो ओ से समाप्त होते हैं लेकिन केवल एस लगाना पड़ता है। अब किनमें एस और किनमें ई एस, इसका कोई नियम नहीं है। मैं पुनः दोहरा दूँ, अभी हमने पढ़ा कि ओ से समाप्त होने वाले शब्दों में ई एस जोड़ दीजिए और उसके उदाहरण देखें। There are many words, many nouns in English. I am buying mangoes in kilos. I am buying mangoes in kilos. मैं किलो, बहुत सारे किलो में खरीद रहा हूं। So kilos, kilo, kilos, only S. Memento, what is a memento? M E M E N T O. कई लोग उसको मोमेंटो लिखते हैं, कई लोग उसको मोमेंटो बोलते हैं, जो गलत है। ये क्या है? मेमेंटो। मेमेंटो मतलब आ, आपने देखा होगा जब स्कूल में कुछ कार्यक्रम हुआ आपके यहाँ या होता है, चाहे एनुअल फंक्शन हो या स्पोर्ट्स मीट हो या डिबेट कंपटीशन हो, तो मंच पे जब मुख्य अतिथि आते हैं, बैठने के बाद, कार्यक्रम समाप्त होने के बाद उनको एक स्मृति चिन्ह देते हैं। क्या देते हैं? स्मृति चिन्ह। कोई बाहर से अतिथि आए, उनको स्मृति चिन्ह देते हैं। स्मृति चिन्ह का अर्थ है उनकी यात्रा, उनके विजिट की याद में उनको एक गिफ्ट देना। पर वो गिफ्ट क्या कहलाता है? स्मृति चिन्ह। तो memento is something like a स्मृति चिन्ह। मेमेंटो उच्चारण क्या है? मेमेंटो। स्पेलिंग क्या है? मेमेंटो। इसका बहुवचन भी मेमेंटोज है, यानी एस केवल लगाना है, ई एस नहीं। बहुत सारे स्मृति चिन्ह। There are many mementos in my house. मेरे घर में बहुत सारे स्मृति चिन्ह रखे हुए हैं। राइट। फोटो, फोटो का बहुवचन भी फोटोज है, ई एस नहीं है। रेशियो, रेशियो मतलब क्या होता है? अनुपात। किस रेशियो में ये मिलाया गया है? सीमेंट और रेत और मिट्टी किस रेशियो में मिलाई है? तो सीमेंट और रेत किस रेशियो में मिलाई है, वो रेशियो मतलब अनुपात, और उसका बहुवचन है ratios, R A T I O S, right. ऐसे ही स्टीरियो, जो साउंड सिस्टम होता है, स्टीरियो साउंड सिस्टम, तो बहुवचन में होगा स्टीरियोज, ये बहुवचन है। So this way we have another rule, add O, add S to the word ending up with O as a suffix and it becomes plural, right? Now we come to the next one.
The next one is there are many nouns which end up with Y. There are many nouns which end up with Y. ऐसे बहुत से नाउन जो Y से खत्म होते हैं, Y अक्षर से। उस नाउन को बहुवचन कैसे करते हैं? उस नाउन को बहुवचन करने के लिए क्या करते हैं, Y की जगह I लिखो। Simple. Remove Y, add I letter and write ES again. I repeat, many nouns which end up with Y, baby, baby आपने सुना छोटे बच्चे को baby, B A B Y. So in such word which end up with Y, remove Y and in its place add I. उसमें I लिख दो और I के बाद सफिक्स के रूप में ES लगा दो। सो स्पेलिंग क्या बनी? बेबी का babies, B A B I E S, babies. Army, army का आर्मीज। अब आप कहेंगे कि आर्मी स्वयं तो बहुत सारे सोल्जर से बना है सर, अब ये आर्मीज कैसे हो गया? वो क्या बना, उसका अर्थ क्या हुआ? आर्मी स्वयं बहुवचन में आता है, उसमें तो बहुत सारे सोल्जर रहते हैं, तो आर्मी और आर्मीज कैसे, क्या? Well, different countries have their own army. So different countries send their army and a combined army is created, armies. The armies of different countries, the armies of different countries. हम ऐसा उपयोग कर सकते हैं, अन्य देशों की, विभिन्न देशों की सेनाएँ, the armies of different countries, विभिन्न देशों की सेनाएँ। वैसे आर्मी मतलब स्वयं में ग्रुप ऑफ सोल्जर्स है, पर वो एक ग्रुप है। ऐसे आर्मी के बहुत सारे जब ग्रुप हों तो आर्मीज हो जाएगा, राइट? सो वाई हटाया और उसके बदले आई जोड़ा और फिर ई एस उसमें लगा दिया। लेडी का बहुवचन क्या होगा? लेडी का बहुवचन होगा लेडीज। क्या होगा? लेडीज। स्टोरी, कहानी, स्टोरी का बहुवचन stories, I E S, stories. City का बहुवचन again I E S, cities. So here we have a more or less a very clear cut law, clear cut rule that those nouns which are ending up with Y, remove the letter Y, add the letter I, and then further add ES to it, and that becomes plural. So how to make nouns into plural noun, singular noun into plural, here are certain rules that we learned. The next rule that we have is about the words which end up with F or F E. Many words, many nouns which are singular, they end up with F letter or Fe letter. Like uh, we can say thief, T H I E F, thief. Thief यानी चोर, thief यानी चोर। Then F E से समाप्त होने वाला शब्द life, L I F E life यानी जीवन। बहुत सारे जीवन को क्या बोलते हैं? बहुत सारे चोरों को क्या बोलते हैं? ऐसे ही वाइफ, लाइफ, then wife. बहुत सारी पत्नियां किसी समाज में होती हैं, एक से ज़्यादा पत्नियां होती हैं। कई समाज ऐसे हैं जहाँ पर एक से ज़्यादा पत्नियों का प्रचलन है। वहाँ पे क्या बोलते हैं? बहुवचन क्या होगा? पत्नियों का बहुवचन। ऐसी नाइफ यानी चाकू, और नाइफ की स्पेलिंग देखिए, K N I F E, K N I F E, जिसमें के साइलेंट है, के का उच्चारण नहीं होता। जिस अक्षर का उच्चारण नहीं होता है तो हम कहते हैं वह अक्षर इसमें साइलेंट है। क्या है? साइलेंट, जिसे हम बोले ना, जिसके, जिसकी आवाज़ नहीं होगी। बोलते समय उच्चारण में वो शब्द का जिक्र नहीं आएगा। के मतलब क, पर हम नाइफ बोलते हैं, उसमें क नहीं आता, तो ये साइलेंट है। पर वहाँ की स्पेलिंग देखिए, के एन I F E, तो एफ और एफ ई से समाप्त होने वाले शब्द बहुवचन कैसे बनते हैं? बहुत सीधा नियम है। वहाँ पे एफ या एफ ई को हटा दो और उसे उसमें वी के ई एस जोड़ दो। एफ या एफ ई को हटा दो और उसमें क्या जोड़ दो? वी या ई एस जोड़ दो। दूसरे शब्दों में वी ई एस जोड़ दो। आपने जो हटाया, एफ को हटाया तो वी उसके बदले जोड़ा, और फिर इसके बाद क्या जोड़ना है? ई एस। उदाहरण के लिए thief was the first word. Thief का बहुवचन होता है thieves, V E S, F is removed और वी ई एस जोड़ दिया, सफिक्स। ऐसे ही life, L I F E, life का बहुवचन क्या हुआ? Lives. We lost so many lives in corona this year. हमने इस वर्ष बहुत सारी जिंदगी खोई कोरोना में। इस वर्ष हमने इस वर्ष कोरोना में बहुत सारी जिंदगी खोई। Lives, L I V E S, F को हटा दिया और वी ई एस जोड़ दिया। ऐसी wife, F E, simple, remove F and add V E S. F अक्षर को हटा दें और उसके बदले वी ई एस डाल दें तो बहुवचन हो गया वाइफ का, वाइफ्स।
नाइफ, नाइव्स, नाइफ का बहुवचन नाइव्स। लीफ, आपने एक शब्द मैंने नहीं बताया, लीफ, लीफ याद आता है? लीफ माने पत्ते, पेड़ों के पत्तों को लीफ बोलते हैं। और ऐसे ही कागज के पन्नों को भी लीफ बोलते हैं, कागज के पन्नों को भी लीफ बोलते हैं। दोनों साइड को मिलाकर जब कागज को उठाते हैं, जब दोनों साइड मिलाकर कागज की चर्चा करते हैं तो टर्न द लीफ बोलते हैं, वो पन्ना पलटो। और एक साइड का क्या कहलाता है? पेज कहलाता है, पृष्ठ। पृष्ठ और पन्ने में अंतर समझिए। पन्ना मतलब leaf. Turn the leaf now and go to the new leaf. इस पन्ने को पलट दो और नए पन्ने पे जाओ। एंड टर्न द पेज मतलब पृष्ठ को बदलो। आगे और पीछे के अलग-अलग को पृष्ठ कहते हैं, लीफ पेज कहते हैं। और दोनों को जब मिला दें, दोनों के लिए जब एक साथ बोलना हो तो क्या कहलाता है? लीफ। और लीफ मतलब पत्ते, उसका बहुवचन क्या हुआ? Leaves, L E A V E S, leaves. Calf मतलब क्या होता है? सी ए एल एफ, काफ, बछड़ा, गाय का बछड़ा, गाय का बच्चा, बच, कपड़ा, बच, आ, गाय का जो बच्चा है वो बछड़ा कहलाता है। और काफ यहाँ की मसल भी है, पैर के नीचे की जो मसल होती है, घुटने के नीचे के पीछे, उसे भी काफ कहते हैं। तो उसका बहुवचन क्या है? Calves. F, remove the letter F and add V E S in its place. So this is another niyam, another law, another rule, uh, for making a singular noun into a plural noun if the letters end up with F or F E, right? अच्छा, ऐसे भी कुछ शब्द हैं, कुछ संज्ञाएं हैं जहां F या F E को हटाकर केवल S से काम चल जाता है बहुवचन बनाने के लिए। दूसरे शब्दों में ये जरूरी नहीं है कि सारे शब्द जो F से खत्म होते हों या सारे शब्द जो F E से समाप्त होते हों उसमें हम F को हटा दें या F E को हटा दें और V S जोड़ दें। Not all. These are general rules. As I told you, there are many exceptions also. बहुत से अपवाद भी हैं। तो ये नियमों को पत्थर की लकीर ना माने, but generally speaking it is correct. सामान्य रूप से देखा जाए तो मोटा-मोटा ये नियम सही बैठते हैं, बट ये, अ, एक पत्थर की लकीर जैसे नियम नहीं है। उदाहरण के लिए अभी मैंने F और F E की बात की और बताया V S लगा दीजिए, F हटाकर या F E हटाकर, और बहुवचन हो जाता है। लेकिन कई ऐसे शब्द हैं जो F और F E से ख़त्म होते हैं लेकिन केवल एस लगाना पड़ता है उसमें। जो मैंने पहला नियम बताया था कि बहुवचन करने के लिए एस लगा दीजिए तो बहुवचन हो जाता है, वो कई ऐसे अक्षरों शब्दों में भी लागू होता है जो एफ या एफ ई से ख़त्म होते हैं। In the first rule I had told you that you can just write S at the end, suffix S, and it becomes plural. Likewise, the same S can be added to many words ending up with F or FE, and it becomes plural. They become plural. Not necessary that all the words ending up with F or FE have to be changed into VES. No, not necessary. I give you an example. Chief. Chief माने मुखिया, chief manager, chief officer, C H I E F, chief. इसका बहुवचन चीफ्स नहीं है, इसका बहुवचन है चीफ्स। मैं पुनः दोहरा दूं, चीफ का बहुवचन चीफ्स नहीं है। यहां पर एफ हटाने वाला नियम लागू नहीं होता, यहां पर वी ई एस लगाने वाला नियम लागू नहीं होता, यहां पर केवल एस लगाइए और ये बहुवचन हो जाता है। सेफ, सेफ का मतलब क्या होता है? सेफ माने सुरक्षित, सेफ यानी सुरक्षित। लेकिन मैं तो NOUN की बात कर रहा हूं, सुरक्षित NOUN होता है क्या? इस वर्ड सुरक्षित ए NOUN, इसको NOUN क्या होगा? सेफ मतलब होता है ऐसा, ऐसा बॉक्स या ऐसी जगह जो सुरक्षित हो। Keep my watch in the safe, मेरी घड़ी को सेफ में रख दो। सेफ जगह पे रख दो अलग है, और सेफ में रख दो मतलब एक लॉकर जैसा, लॉकर जैसा जिसमें चीज को सुरक्षित रखा जाए, ऐसा बॉक्स, उसको भी सेफ कहते हैं। बॉक्स, तो बॉक्स तो NOUN हुआ, तो सेफ यदि NOUN है तो उसका बहुवचन क्या होगा? Safes. There are many safes there in the market, many types of safes in the market. बाजार में बहुत सारे ऐसे सेफ मिल रहे हैं, जाके खरीद लो। ऐसे ही प्रूफ, प्रूफ यानी <coughs> आप जानते हैं प्रूफ का अर्थ क्या होता है? उसने बहुत सारे प्रूफ दिए, प्रूफ का बहुवचन प्रूफ्स है। <coughs> P R double O F S, proofs, proofs नहीं है।
बिल्कुल सही। प्रूफ का बहुवचन प्रूफ्स, चीफ का बहुवचन चीफ्स, सेफ का बहुवचन सेफेज। <coughs> और ये क्या लिखा है? H A N D K E R C H I E F, handkerchief. Handkerchief मतलब क्या होता है? हैंड कर्चिफ किसको बोलते हैं? रूमाल को। रूमाल को हम शॉर्ट में हैंकी बोलते हैं, हैंकी बोलते हैं हम में से आप लोग, कई लोग चलती भाषा में उसे हैंकी बोलते हैं, वो गलत है। उसका फुल फॉर्म क्या है? हैंड कर्चिफ। इसका स्पेलिंग देख लीजिए और बहुवचन में एस जोड़ने से बहुवचन हो जाता है। हैंड कर्चिफ का बहुवचन क्या है? Handkerchiefs. Right. Now we come to the next type. Next type में ऐसा है कि कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिसके अंदर वॉवेल हैं। वॉवेल किसको कहते हैं? वॉवेल किसे कहते हैं? इंग्लिश के जितने भी लेटर्स हैं वो या तो कॉन्सोनेंट हैं या वॉवेल हैं, यानी या तो व्यंजन है या स्वर है। तो हम व्यंजन की बात नहीं करते, स्वर की बात करते हैं। अभी स्वर को कहते हैं हम वॉवेल, स्वर को हम कहते हैं वॉवेल। और अंग्रेजी में कितने वॉवेल हैं? पांच। ए ई आई ओ यू. कितने वॉवेल हैं? पांच। ए ई आई ओ यू, ये पांच वॉवेल हैं, पांच स्वर हैं। तो अंग्रेजी में कई संज्ञाओं में जो बीच में वॉवेल है उसको हटा दो और उसके बदले दूसरा वॉवेल डाल देते हैं, तो भी वो बहुवचन हो जाता है। English is very funny, yes, but English is great fun. अंग्रेजी एक बड़ी अजीब भाषा है, लेकिन अंग्रेजी पढ़ने में बड़ा मज़ा आता है। So this is an example कि एक के बाद एक रूल्स बताते जा रहे हैं। ये रूल्स याद करने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत है। I give an example. जब आप साइकिल चलाते हैं, साइकिल में आप बैठते हैं, उसके बाद स्टीयरिंग पकड़ते हैं, हैंडल, उसके बाद एक पैर को एक पेडल में, दूसरे पैर को दूसरे पेडल में आप रखे। उसके बाद क्या आप याद करते हैं कि मैंने लगातार एक में पैर रखा, दूसरे में रखा, फिर एक हैंडल पकड़ा, दूसरा, इसको रोज याद करते हुए आप चलाते हैं क्या साइकिल या मोटरसाइकिल? एक बार आप मोटरसाइकिल में बैठते हैं, एक किक मारा, उसके बाद आप सब जानते हैं आपका हाथ पांव सही जगह पे अपने आप चले जाता है। You don't mug up.
आप याद नहीं करते, आप समझते हैं। और समझ का परिणाम ये कि छः सात दिन बाद आप मोटरसाइकिल चलाने लगते हैं और याद करने का तनाव पालने की ज़रूरत नहीं रहती। Similarly here you don't have to mug up कि इसका नियम ये है, ये नियम है, ये नियम है, ये नियम है। नो, जस्ट लर्न, समझने की कोशिश करो। इन नियमों के पीछे कुछ तर्क हैं और जहाँ तर्क नहीं है और नियम हैं वो अपवाद हैं। Where logic doesn't work but the rule is there, they are exceptions, and exceptions are very few that you have to remember. अपवादों को याद रखेंगे तो बाकी सब ठीक रहेगा। So now let us come back to our this thing. The next rule that we are talking about is there are many words, many noun words, where if you change the vowel and put another vowel, it becomes plural. For example, man. बहुत सारे आदमियों को क्या बोलते हैं? मेन। तो एम ए एन का ए आपने हटाया और उसके बदले आपने ई भर दिया तो वो बहुवचन हो गया। You remove the letter A from M A N and replace it by writing E in place of A and you get plural word of man, that is men. Similarly, woman and women. Woman is बहुवचन and women is एक वचन, लेकिन उच्चारण देखिए थोड़ा, वुमन और वुमैन नहीं है, विमेन नहीं है, विमेन है, विमेन। उच्चारण में बहुवचन में थोड़ा सा अंतर हो जाता है। Women, don't say women, woman and women ऐसा नहीं है, ये है वुमन और विमेन। क्या है उच्चारण? विमेन, बहुवचन। So but the fact is you have changed the vowel and you made it plural. Next is foot. Foot यानी तलवा, पैर नीचे का, और उसका बहुवचन क्या है? फीट। और फुट यानी एक foot, the unit of measurement, नापने का एक यूनिट, उसको क्या बोलते हैं? फुट बोलते हैं। एक फुट एक फीट, राइट? सो फुट का बहुवचन हो गया feet. You remove both the consonant, both the vowels and you get, add double E to it and becomes feet. The last is louse, lice. Louse क्या होता? जो जुआ, बहुत सारी लाइस, जुएं। टूथ, टीथ, एक दांत टूथ। आप डॉक्टर के पास एक दांत निकालने जा रहे हैं तो आप क्या बोलेंगे कि I am going to the doctor to remove one tooth.
और आपके बहुत सारे दांतों में प्रॉब्लम है तो आप क्या बोलेंगे? I have problem in my teeth. That means more than one tooth is troubling you. That means more than one tooth is troubling you. So आप क्या बोलेंगे बहुवचन में? Teeth. Right? Now we come to the next one. There are few nouns where if you add en, it becomes plural. You have already learned addition of S, addition of ES, addition of S, addition of ES, replacement of vowel, and now here another set of nouns where you remove, without removing, you just add en to it and it becomes plural. If you remember right at the beginning, I had given you four examples and one of the example was ox. What was the example? Ox. What is the plural of ox? Oxen. Plural of ox? Oxen. Plural of child? Children. What is the plural of child? Children. बच्चा, बच्चे। और यहाँ देखिए ई एन जोड़ दिया, बल्कि यहाँ मैं कहूँगा आर ई एन जोड़ दिया। चाइल्ड का चिल्ड्रन हुआ तो यहाँ पे आर ई एन जोड़ा गया। So this is another sort of general rule to make plural. Fish का जो है, फिश का बहुवचन नॉर्मली ना फिशेज नहीं होता, ये याद रखेंगे। फिश का बहुवचन फिश यूज करते हैं। फिश जो है उसका बहुवचन नॉर्मली फिश ही यूज किया जाता है। Now we come to another very interesting part of this exercise of singular plural. And what is that? That there are many words where they are same both in singular as well as in plural. There are many nouns in English. They are used both as singular and as plural in the same format with no change whatsoever. उसमें किसी भी तरह का अंतर नहीं आता। जैसे टूथ का टीथ हो गया, वाइफ का वाइफ्स हो गया, बॉक्स का बॉक्सेस हो गया, बॉय का बॉयज हो गया। यहाँ तो सब चेंज हुआ कुछ न कुछ, but there are many words where no change is done and the same word can be used both as singular as well as plural. Like examples are many. I'll give few examples connected to us from around. हमारे आसपास से जो शब्द हैं उनमें से हम कुछ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल <clears throat> sheep, sheep यानी भेड़।
शीप यानी भेड़, एक वचन बहुवचन में वो शीप ही होगा। ऐसे डियर, डियर यानी हिरन, डियर यानी हिरन, तो चाहे एक वचन में बोलें चाहे बहुवचन में बोलें वो डियर ही रहेगा, डियर्स नहीं रहेगा, डियरेस्ट नहीं होगा, डियर्स नहीं रहेगा। ये याद रखें, बहुवचन में संज्ञा में इन शब्दों में कोई परिवर्तन नहीं करना होता। और ये एक वचन भी है, ये बहुवचन भी। एयरक्राफ्ट, एयरक्राफ्ट मतलब हवाई जहाज, बट एरोप्लेन्स यदि बोलेंगे तो वहां पे एरोप्लेन्स में एस लगेगा, लेकिन यदि आप एयरक्राफ्ट वर्ड यूज करते हैं तो उसमें कुछ भी नहीं लगेगा। एयरक्राफ्ट बहुवचन भी है, एयरक्राफ्ट एक वचन। There are many aircraft, बस that's all. Many से पता लग जाएगा कि मैं एक से ज़्यादा हवाई जहाज़ों की बात कर रहा हूं। ऐसे ही सीरीज, सीरीज यानी क्रम। मुझे रेलवे की टिकट सीरीज में मिली है, सिनेमा की टिकट मुझे सीरीज में मिली है, एक क्रम में मिली है। क्रम का बहुवचन नहीं है, बहुत से क्रम ना, लेकिन जब हमको यूज करना है तो I have got the tickets of many series. Lottery की टिकट मुझे बहुत सी सीरीज की मिली है, समझ रहे हैं आप? तो series, the tickets of lottery we got many series. यदि मैं डियर की बात करूं तो वन स्मॉल पॉइंट, एक सेंटेंस है my dear deer is very dear. क्या है sentence? My dear deer is very dear. क्या मतलब हुआ? तीन बार आया है, स्पेलिंग अलग अलग है लेकिन उच्चारण एक ही है। तीनों बार डियर के अलग अलग मीनिंग है, उच्चारण एक ही है, स्पेलिंग अलग अलग है। Spellings is different, pronunciation is same and meanings are different all the three times. My dear deer is very dear. पहला जो डियर है उसका अर्थ होगा प्यारा, दूसरा जो डियर है वो उसका होगा मीनिंग हिरन, और तीसरा जो डियर है उसका मीनिंग है महंगा, प्रेशस, महंगा। My dear deer is very dear मतलब मेरा प्यारा हिरण बहुत महंगा है, बहुत कॉस्टली है, बहुत ऊंची कीमत है। This is just a tip, I mean just a point that I wanted to say. Well, coming back to the point, so we have many words which are used both as singular and plural in the same way with no change. And among them, as I told you, sheep, deer, aircraft, spacecraft, series, pair. Pair माने जोड़ा. We don't say pairs of.
मेरे को यदि चार जोड़े चाहिए तो I will simply say four pair, but I won't say four pairs, right? So pair. फिर डजन, डजन माने दर्जन, dozen, score. These are the word which are same in एक वचन एंड बहुवचन। Say hundred, thousand, when used after numeral, याद रखेंगे यदि इसमें हंड्रेड और थाउजेंड की बात कर रहा हूं तो यूज्ड आफ्टर न्यूमरल। उदाहरण के लिए I bought three dozen oranges, I bought three dozens oranges नहीं होगा, क्या होगा? I bought three dozen mangoes, I bought three dozen bananas, dozens नहीं होगा। तो अब आप समझ गए हैं कि मेरा क्या तात्पर्य है यहाँ ये कहने का कि एक वचन और बहुवचन में वह शब्द वैसा ही रहता है, न उसमें एस जुड़ता है, न ई एस जोड़ने से बहुवचन होता है, न एफ को हटाकर वी ई एस जोड़ने से होता है, और या एफ ई को हटा। इसमें ऐसे बहुत से शब्द हैं where it remains same and many examples I have given you.